हेलो स्टूडेंट्स, आज हम पढ़ेंगे क्लास सिक्स। थ्री चैप्टर हमारे कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम पढ़ेंगे चैप्टर फोर। चैप्टर फोर का आज हम बेसिक पढ़ेंगे। बेसिक क्या है देखते हैं। चैप्टर का नाम क्या है? Basic geometrical ideas. Basic geometrical ideas. अब उसके बारे में हम पढ़ेंगे introduction में कि चैप्टर के अंदर आपसे क्या पूछा गया है, ठीक है। फर्स्ट है हमारे पास पॉइंट। पॉइंट हमारे पास क्या होता है? जैसे कोई भी बिंदु, पॉइंट को हम क्या बोलते हैं? कोई भी बिंदु। ये हमारे पास क्या है कि point. Point determine a location. Point है वो क्या, किसको डिटरमाइन करता है, किसको मेजर करता है? एक लोकेशन को। It does not length, breadth and thickness. उसकी कोई भी लेंथ, ब्रेथ और थिकनेस नहीं होती। जैसे हमें कोई भी एक पॉइंट होता है, हम मैप में देखते हैं तो हमारे पास क्या होता है? एक पॉइंट। पॉइंट होता है ना, उसी को बता रखा है कि उसकी कोई भी लंबाई नहीं होती, उस पॉइंट की कोई चौड़ाई नहीं होती और उसकी कोई भी मोटाई नहीं होती। थिकनेस, उसकी मोटाई या पत, कितना मोटा है कितना पतला है, ऐसा कुछ नहीं होता पॉइंट के अंदर। पॉइंट एक ऐसा है जिसकी ना लंबाई है, ना चौड़ाई है, ना मोटाई है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। ना उसकी हाइट है, ना उसकी गहराई है। सिर्फ वो किसको मेंशन करता है, पॉइंट किसको डिटरमाइन करता है? कि लोकेशन को। जैसे ये पॉइंट ए। सेकंड है हमारे पास line segment. Line segment is the shortest distance between two points. Line segment एक शॉर्टेस्ट डिस्टेंस, शॉर्टेस्ट क्या होता है? एक छोटी से छोटी डिस्टेंस होती है बिटवीन टू पॉइंट्स, दो पॉइंट्स के बीच की जो दूरी है, कम से कम दो पॉइंट्स के बीच की दूरी को हम क्या बोलते हैं? Line segment. जैसे ए पॉइंट से बी पॉइंट, ठीक है, तो इन दोनों के बीच की जो दूरी है उसको हम क्या बोल देंगे? Line segment A B. A B line segment है ये हमारे पास। कोई भी दो पॉइंट दे रखे हैं उनके बीच की दूरी को हम क्या बोल देंगे? Line segment. नेक्स्ट है हमारे पास line. When a line segment is extend on both sides infinitely, जब हम एक लाइन सेगमेंट को, ये हमारे पास लाइन सेगमेंट है, लेकिन जब हम एक लाइन सेगमेंट को एक्सटेंड कर देंगे, बढ़ा देंगे ऑन बोथ साइड, दोनों साइड इनफाइनाइटली, इन किस जिसकी कोई भी लिमिट नहीं है कि हमने कितना बढ़ाया, उसको हम इनफाइनाइटली कितना भी बढ़ा सकते हैं, अनिश्चित है। जैसे ये हमारे पास ए बी हमारे पास एक लाइन सेगमेंट है, इसको हमने इधर भी आगे तक बढ़ा दिया, इसको आगे तक बढ़ा दिया, चाहे इसको हम कहीं तक भी ऐसे बढ़ाते रहें, तो इसको हम क्या बोल देंगे? लाइन। लाइन वो होती है जिसकी कोई भी लंबाई नहीं होती, जिसको हम निश्चित नहीं कर सकते कि इसकी लंबाई फाइव मीटर ही होगी या थ्री मीटर ही होगी या टू मीटर या किस साइड बढ़ेगी, इधर भी बढ़ सकती है, ये इधर भी बढ़ सकती है, ठीक है, जिसकी हमारे पास कोई भी लेंथ नहीं होती।
When a line segment is extend on both side infinitely, कितना भी हम उसको एक्सटेंड कर सकते हैं, कितना भी हम उसको बढ़ा सकते हैं। और क्या है ए बी, ये हमारे पास डबल साइडेड एरो है, it means ये इधर भी बढ़ सकती है और ये इधर भी बढ़ सकती है। नेक्स्ट है हमारे पास रे। रे होती है, हिंदी में रे को बोलते हैं हम किरण। जैसे किरण होती है ना हमारे पास, ऐसे ही arrow. A ray is a portion of line starting at a point and extending in one direction endlessly. A ray ऐसी होती है, जैसे पोर्शन, ए रे है, एक किरण है, वो एक ऐसा पोर्शन होता है, एक ऐसा हिस्सा होता है ऑफ लाइन, लाइन का स्टार्टिंग एट ए पॉइंट, जो एक पॉइंट से स्टार्ट होता है, एंड एक्सटेंड और बढ़ा दिया इन वन डायरेक्शन, एक ही डायरेक्शन में, एंडलेसली, बिना सीमा के। जैसे यहाँ से हमने इसको शुरू किया तो हमारे पास देखो, अगर हमने ये सिंबल लगा दिया तो it means क्या है, इधर की साइड जाएगा, आपके पास इधर की साइड ग्रो है इसकी, ठीक है, तो इधर की साइड ये एक्सटेंड कर रखा है। अगर हमारे पास ये है सिंबल तो it means क्या है, यहाँ से स्टार्ट हुआ है, इधर की साइड एंडलेस है, कि इसका कोई अंत नहीं है, उसको हम क्या बोलते हैं, एक रे, ए बी रे। ऐसे एरो का निशान दे देंगे इसके ए बी के ऊपर, तो इसको क्या बोल देंगे, ए बी रे। नेक्स्ट है इंटरसेक्टिंग। इंटरसेक्टिंग क्या होता है, एक ऐसी लाइन, इंटरसेक्ट मीन्स कट करना, two distinct lines which meet at a point, दो डिस्टिंक्ट लाइन, अलग अलग लाइन जो एक ही पॉइंट पर कट करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरसेक्टिंग लाइंस। जैसे ये भी एक लाइन है और ये भी एक लाइन है, इस पॉइंट पे कट कर रही है तो इसको हम क्या बोल देंगे, इंटरसेक्टिंग लाइंस की दोनों लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती, इंटरसेक्ट मीन्स कट करती हैं, तो उसको हम क्या बोलते हैं, इंटरसेक्टिंग लाइंस। नेक्स्ट है हमारे पास पैरेलल लाइंस। पैरेलल लाइंस होती हैं सेम साइड में, सेम डायरेक्शन में चलने वाली लाइंस। पैरेलल होती हैं टू डिस्टिंक्ट लाइंस, दो अलग अलग, डिस्टिंक्ट क्या होता है, अलग अलग, दो अलग अलग लाइन आपके पास है, which do not meet at any point, जो किसी भी पॉइंट पे नहीं मिलती, do not meet नहीं मिलती, एट एनी पॉइंट किसी भी पॉइंट पे, आर कॉल्ड पैरेलल लाइंस। दो ऐसी लाइंस जो किसी भी पॉइंट पर नहीं मिलती उनको हम क्या बोलते हैं, पैरेलल लाइंस। जैसे हमारे पास एक लाइन ए बी है, एक लाइन सी डी है, हम इन लाइंस को कितना भी आगे तक बढ़ाते रहें लेकिन ये दोनों कहीं भी एक दूसरे को कट नहीं करेंगी, दोनों एक दूसरे से नहीं मिलेंगी, ठीक है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, पैरेलल लाइंस। अगर ये दोनों लाइंस एक दूसरे को कट करेंगी तो इंटरसेक्टिंग लाइंस होंगी, और अगर ये एक दूसरे को कट नहीं करेंगे तो क्या हो जाएगी, पैरेलल लाइंस। नेक्स्ट है हमारे पास कर्व। कर्व एनी स्ट्रेट और नॉन स्ट्रेट लाइन। स्ट्रेट होती है सीधी लाइन, ठीक है, स्ट्रेट कैसी होती है, सीधी लाइन, और नॉन स्ट्रेट जो सीधी नहीं है, टेढ़ी मेढ़ी लाइंस। विदाउट लिफ्टिंग, The pencil is called a curve. एक ऐसी लाइन जो सीधी भी है और टेढ़ी मेढ़ी कैसी भी है हमारे पास लाइन, विदाउट लिफ्टिंग बिना उठाए, द पेंसिल, पेंसिल को बिना उठाए, is called a curve. एक ऐसी लाइन ड्रॉ बिना पेंसिल उठाए, एक सीधी, या तो एक सीधी लाइन ड्रॉ कर दो जैसे ये हो गई, या फिर एक टेढ़ी लाइन ड्रॉ कर दो जैसे ये हो गई, ठीक है। लेकिन बिना पेंसिल उठाए एक ड्रॉ की गई लाइन है, उसको हम क्या बोलते हैं, कर्व। कर्व हमारे पास क्या होता है, एनी स्ट्रेट, कोई भी सीधी और टेढ़ी कैसी भी लाइन है, विदाउट लिफ्टिंग बिना पेंसिल उठाए ड्रॉ की गई एक सीधी या टेढ़ी लाइन को क्या बोलते हैं हम, कर्व। उसके बाद है simple curve does not intersect itself. जो सिंपल कर्व होती है वो कभी भी अपने आप को इंटरसेक्ट नहीं करती, मीन्स जैसे अपने आप को कट नहीं करती। सिंपल, अब ये देखो हमारे पास ऐसे है, अगर ये नॉट सिंपल होती, जैसे हमारे पास ये है ऐसे करके और ऐसे कर दिया बिना पेंसिल उठाए किया, बट ये इसको कट कर गई खुद को ही, खुद को जब कट कर देती है तो वो सिंपल कर्व नहीं होगी, और जब खुद को कट नहीं करेगी तो हम उसको क्या बोल देंगे, एक सिंपल कर्व। नेक्स्ट है हमारे पास क्लोज्ड कर्व। क्लोज्ड मीन्स क्या होता है, बंद होना। कर्व, क्लोज्ड कर्व, ऐसी कर्व जो बंद है। If the end points of a curve are joined then it is called as closed curve. एक ऐसी कर्व जिसके एंड पॉइंट्स, जिसके last point of a curve, एक कर्व के एंड पॉइंट्स are join, एक दूसरे को ज्वाइन करते हैं। जैसे ये हमारे पास ए है, यहाँ से हमने एक कर्व ड्रॉ की ऐसे ऐसे करके ऐसे ऐसे, यहाँ पर हमारे पास दूसरा पॉइंट बी है और ए और बी को हमने ऐसे मिला दिया। अगर हमारे पास एक ऐसी कर्व है जो जिसके दोनों एंड पॉइंट्स हैं वो एक दूसरे को ज्वाइन करते हैं, ठीक है, मिलाते हैं, तो उसको हम क्या बोल देंगे, क्लोज्ड कर्व। क्लोज्ड मीन्स बंद आकृति, जैसे ये हमारे पास बंद आकृति है पूरी की पूरी, खुली नहीं है, इसको हम क्या बोल देंगे, क्लोज्ड कर्व। नेक्स्ट है हमारे पास ओपन कर्व। ओपन मीन्स खुली हुई। If the end points of a curve are not joined then it is called an open curve. एक ऐसी कर्व जिसके एंड पॉइंट से, एक कर्व है जिसके end points are not join, join नहीं होते, उसको हम क्या बोल देंगे, एक ओपन कर्व। जैसे हमारे पास ये एक कर्व है, मान लिया हमारे पास यहाँ से हमने एक कर्व स्टार्ट की, ऐसे ऐसे घुमाई फिराई, कैसे भी हम घुमाएँगे, लेकिन यहाँ के इसको स्टॉप कर दिया, यहाँ आके स्टॉप कर दिया तो ये हमारे पास कैसी है, खुली आकृति है। कैसी है, खुली है, क्योंकि इन दोनों को हमने नहीं मिला रखा। अगर इन दोनों को मिलाएँगे तो क्या हो जाएगी, एक क्लोज्ड कर्व बन जाएगी, लेकिन अगर इन दोनों को नहीं मिलाया हमने तो कैसी है, एक ओपन कर्व। ये ऐसे भी ड्रॉ हो सकती है, ये ऐसे भी ड्रॉ हो सकती है, कैसे भी कर सकते हैं हम। ऐसे करके मान लिया, यहाँ ला के हमने एक ये पॉइंट है, एक ये पॉइंट है, इन दोनों को हमने ज्वाइन नहीं किया। अगर इन दोनों पॉइंट को हम ज्वाइन कर देंगे तो क्लोज्ड हो जाएगा, और अगर हम इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन नहीं करेंगे तो हमारे पास कैसा रहेगा, ये ओपन। ठीक है, ये था हमारे पास चैप्टर फोर का introduction, जिसमें से आपको मैंने इम्पोर्टेंट जो पॉइंट्स थे वो आपको बता दिए हैं। Okay, thank you.